श्रीचान के नीती, छटवा अधियाए श्रवन करने से घर्म का ग्यान होता है, द्वेश दूर होता है, ग्यान की प्राप्ति होती है और माया की आसकती से मुक्ति होती है पक्षियों में करवा नीच है, पशुओं में कुत्ता नीच है जो तपस्वी पाप करता है, वह गिनोना है लेकिन जो दूसरों की निंदा करता है, वह सबसे बड़ा चांडाल है राच से गिसने पर पीतल चमकता है तामबा इमली से सास होता है औरते प्रदर से शुद्ध होती है नदी बहती रहे तो सास रहती है राजा, ब्राहमन और तपस्वी योगी जब दूसरे देश जाते है तो आदर पाते है लेकिन औरत यदि भटक जाती है तो बरबाद हो जाती है घनवान व्यक्ति के कई मित्र होते है उसके कई संबंधी भी होते है घनवान को ही आदमी कहा जाता है और परसे वालों को ही पंडित कह कर नवाजा जाता है सर्व शक्तिमान के इच्छा से ही बुद्धी काम करती है वही कर्मों को नियंत्रित करता है उसी की इच्छा से आसपास में मदद करने वाले आ जाते है काल सभी जीवों को निपुनता प्रदान करता है वही सभी जीवों का सहार भी करता है वह जागता रहता है जब सब सोजाते है काल को कोई जीत नहीं सकता जो जन्म से अंध है वह देख नहीं सकते उसी तरह जो वासना के अधीन है वह भी देख नहीं सकते अहंकारी व्यक्ति को कभी ऐसा नहीं लगता कि वह कुछ बुरा कर रहा है और जो पैरसे के पीछे परे है उनको उनके कर्मों में कोई पाप दिखाई नहीं देता जीवात्मा अपने कर्म के मार्क से जाता है पाप लगते है राजा के यहां काम करने वाले पुजारी को राजा के पाप लगते है पती को पत्नी के पाप लगते है गुरु को उसके शिश्यों के पाप लगते है अपने ही घर में व्यक्ति के ये शत्रू हो सकते है उसका बाप यदि वह हरदम कर्ज में डूबा रहता है उसकी मा यदि वह दूसरे पुरुष से संग करती है सुन्दर पत्नी वह लर्का जिसने शिक्षा प्राप्त नहीं की एक लालची आदमी को भेट वास्तु देकर संतुष्ट करे एक कठोर आदमी को हाथ जोर कर संतुष्ट करे एक मूर्ख को सम्मान देकर संतुष्ट करे एक विद्वान आदमी को सच बोल कर संतुष्ट करे एक बेकार राजे का राजा होने से यह बेहतर है कि वेक्ति किसी राजे का राजा ना हो एक पापी का मित्र होने से बेहतर है कि बिना मित्र का हो एक मूर्ख का गुरु होने से बेहतर है कि बिना शिशे वाला हो एक बुरी पत्नी होने से बेहतर है कि बिना पत्नी वाला हो एक बेकार राजे में लोग सुखी कैसे हो एक पापी से किसी शास्ती की प्राप्ती कैसे हो? एक बुरी पत्नी के साथ घर में कौन सा सुख प्राप्त हो सकता है? एक नालायक शिशे को शिक्षा देकर कैसे कीर्थी प्राप्त हो? शेर से एक बात सीखें, बगुले से एक, मुर्गे से चार, कवे से पाच, कुत्ते से चाह, और गधे से तीन. शेर से यह बरिया बात सीखें कि आप जो भी करना चाहते हो एक दिली से और जबरदस्त प्रयास से करें. बुद्धिमान व्यक्ति अपने इंद्रियों को बगुले की तरह वश में करते हुए अपने लक्षे को जगह, समय और योगिता का पूरा ध्यान रखते हुए पूर्ण करें. मुर्गे से हे चार बाते सीखें, एक सही समय पर उठें, दो निडर बने और लरे तीन, सम्पत्ती का रिष्टे דारों से उचिद बतवारा करें, चार अपने कश्ट से अपना रोजगार प्रापत करें, कवे से ये पाच बाते सीखें, एक अपनी पत्नी के साथ एकांत में प्रने करे, दो निदर्ता तीन, उप्योगी वस्तुओं का संचे करे, चार, सभी और द्रिष्टी गुमाए, पांच, दूसरों पर आसानी से विश्वास ना करे, कुट्टे से ये बाते सीखे एक, बहुत भूखों पर छाने को कुछ ना मिले, या कम मिले तो भी संतोष करे, दो, गागी नींद में हो तो भीक्षन में उठ जाए, तीन, अपने स्वामी के प्रती बेहिचक इमानदारी रखे चार, निदर्ता, गधे से ये तीन बाते सीखे, एक, अपना बोजा धोना ना छोड़ने, दो, सर्दी गर्मी की चिंता ना करे, तीन, सदा संतुष्ट रह जो व्यक्ति इन 20 गुनों पर अमल करेगा, वह जो भी करेगा सफल होगा